नमस्कार, स्वागत है आप सभी का बाजारों की चाल में। मैं हूं आपके साथ अखिलेश शेट्टी और बाजारों की चाल में आप सबके लिए एक बार फिर से लेकर हाजिर हूं यहाँ पर कम्युनिटी बाजार का अपडेट लेकर। जानेंगे कि शाम के कारोबारी सत्र के अंदर कृषि फसलों का वायदा बाजार एनसीडीएक्स कैसा ट्रेड करता नजर आ रहा है, सुबह के मुकाबले शाम में किस कमोडिटी में तेजी मंदी बनती नजर आ रही है और ये पूरा कारोबारी सप्ताह कैसा रह सकता है कृषि फसलों का, ये सब जानने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले शुरुआत करेंगे हम यहाँ पे कैसे सीड से। तो जैसे कि हम देख रहे हैं कि कैसे सीड का फरवरी वायदा चौंसठ सौ बीस पर ट्रेड करता नजर आ रहा है। आज लगभग दो फीसदी की तेजी बन चुकी है। आ, कैसे सीड में सुबह के कारोबारी सत्र में हमने देखा था कि तिरसठ सौ के ऊपर ट्रेडिंग देखने को मिली थी। अब देख रहे हैं कि चौंसठ सौ के ऊपर बाजार जाता नजर आ रहा है। ज्यादातर एक्सपर्ट्स का यही मानना है कि कैसे सीड में अभी शॉर्ट टर्म के लिए पैंसठ सौ छियासठ सौ तक के लेवल्स देखने को मिल सकते हैं। कैसे सीड में अभी हाल फिलहाल में तेजी बनती नजर आ सकती है। आपको बता दें कि जो बेमौसम बरसात हुई है उसकी वजह से कैसेस की जो की, आ, क्वालिटी है वो थोड़ी इम्पैक्ट हुई है और दूसरा प्रोडक्शन भी बीते तीन साल में कम बताया जा रहा है, लगभग 15.98 लाख टन्स के अराउंड बताया जा रहा है कि कैसे सीड का प्रोडक्शन रह सकता है, जिसकी वजह से कैसे के जो फंडामेंटल से मजबूती की ओर है और अभी छोटी अवधि में कैसे सीड की कीमतों में तेजी देखने को मिल रही है। बात करें यहाँ से अगर अब बिनौला खल की, तो बिनौला खल का फरवरी वादा देख रहे हैं बत्तीस सौ तिरालीस पर ट्रेड करता नजर आ रहा है, बत्तीस सौ अड़सठ का ही लगा चुका है। तीन फीसदी की तेजी बिनौला खल में आज बनती नजर आ रही है। हम देख रहे हैं कि बिनौला खल का जो फरवरी वादा है उसमें भी तेजी देखने को मिल रही है, तीन फीसदी की तेजी फिर से बन चुकी है, बत्तीस सौ के लेवल्स फिर से देखने को मिल रहे हैं। कल के कारोबारी सत्र में हमने बिनौला खल में तीन हज़ार बयासी तक के भी लेवल्स, तीन हज़ार बयासी तक के भी लोज लगते देखे थे। चौंतीस सौ से पहले बाजार तैंतीस सौ पर आया, तैंतीस सौ में काफ़ी समय तक सीमित दायरे में कारोबार करा बिनौला खल ने, फिर वो तैंतीस सौ के बाद और मुनाफा वसूली बनी और नीचे में ही तीन हज़ार इकतीस सौ तक के लेवल्स देखने को मिले। लेकिन फिर वहां से देख रहे हैं तीन हज़ार इकतीस सौ के लेवल से फिर से बाइंग इनिशिएट हुई है बिनौला खल के अंदर और कीमतें अब बत्तीस सौ के लेवल्स पर ट्रेड करती नजर आ रही है। आज शाम के कारोबारी सत्र में बिनौला खल की कीमतों में तीन फीसदी की तेजी दर्ज हो चुकी है। बात करें यहाँ से अगर मसालों की, तो मसालों में देख रहे हैं कि धनिया का अप्रैल वायदा दस हज़ार एक सौ साठ पर ट्रेड करता नजर आ रहा है। जीरे में देख रहे हैं कि जीरे का मार्च वायदा उन्नीस हज़ार पर ट्रेड करता नजर आ रहा है, उन्नीस हज़ार पिचानवे का ही लगा चुके हैं, एक फीसदी की तेजी है। बात करें यहाँ से अगर हल्दी की, तो हल्दी का अप्रैल वायदा देख रहे हैं निन्यानवे सौ दो पर ट्रेड करता नजर आ रहा है। देख रहे हैं कि मसालों में अब धीरे धीरे पहले यहाँ से तो प्रॉफिट बुकिंग बनी थी, लेकिन यहाँ पे देख रहे हैं कि जीरे की बात करी जाए सबसे पहले अगर, तो जीरे में आज ठीक ठाक लेवल्स देखने को मिल रहे हैं। अट्ठारह हज़ार के बाद अब जीरा यहाँ पे उन्नीस हज़ार के लेवल्स पर ट्रेड करता नजर आ रहा है। जीरे ने उन्नीस हज़ार का स्तर छू लिया है। आज सुबह के कारोबारी सत्र में जीरे ने उन्नीस हज़ार का हाई लगा दिया था। अब देख रहे हैं कि उन्नीस हज़ार के लेवल्स पर ट्रेड भी करता नजर आ रहा है। जो करंट जीरे का जो फरवरी वायदा है उन्नीस हज़ार के स्तर पर कारोबार करता नजर आ रहा है। जीरे का मार्च वायदा देख रहे हैं उन्नीस हज़ार पर ट्रेड करता नजर आ रहा है। एक फीसदी की तेजी जीरे में देखने को मिल रही है। आपको बता दें कि आने वाले समय में जीरे की जो एक्सपोर्ट डिमांड है वो आगे तेजी से बढ़ती नजर आ सकती है, जिसकी वजह से जीरे की जो कीमतें हैं वो उन्नीस हज़ार के बाद बीस हज़ार, इक्कीस हज़ार तक भी जाती दिखाई दे सकती हैं। तो जो हाजिर कारोबारी हैं जीरे के मसालों के, वो अभी थोड़ा माल को होल्ड भी करें तो उन्हें ज़्यादा फ़ायदा होगा, क्योंकि आगे रमज़ान का महीना आएगा और शादी ब्याह माहौल अभी हम वर्तमान मौजूदा समय में देख ही रहे हैं, और फिर मार्च में होली भी आएगी, तो जो डिमांड है वो एज it is लगातार उठती रहेगी। काफ़ी शानदार तेजी अब एक से डेढ़ महीने में जीरे में बनती नज़र आएगी। तो जो हाजिर कारोबारी हैं वो थोड़ा माल अभी अपना निकाल भी सकते हैं तेजी में और थोड़ा रोक के भी चल सकते हैं। आने वाले समय में जीरे में और भी तेजी देखने को मिल सकती है। फंडामेंटल्स ओवरऑल मजबूत ही हैं। इसी के साथ बात करें अगर धनिया और हल्दी की, तो धनिया और हल्दी में हमने प्रॉफिट बुकिंग आते हुए देखी थी। धनिया में हमने देखा था कि नौ दस हज़ार के नीचे लुढ़क गया था वायदा बाजार और धनिए का। अभी देख रहे हैं कि अप्रैल वायदा दस हज़ार एक सौ साठ पर फिर से ट्रेड करता नजर आ रहा है। हल्दी में भी देख रहे हैं नौ हज़ार आठ सौ के लेवल्स पर ट्रेडिंग देखने को मिल रही है। ग्यारह हज़ार तक के भी लेवल्स हमने हल्दी में भी आते हुए देखे हैं। लेकिन धनिया और हल्दी में अगर टेक्निकली पैटर्न्स पर नज़र डाला जाए, टेक्निकल चार्ट्स पर नज़र डाला डाली जाए, तो धनिया और हल्दी के लिए जो कारोबारी सप्ताह है ये थोड़ा ऐसी उठापटक वाला रह सकता है, मंदी बनती नज़र आ सकती है, बिकवाली का प्रेशर धनिए और हल्दी में देखने को मिल सकता है। जीरे में भी हमने यही सेम ट्रेंड फॉलो होते हुए देखा था, लेकिन आज देख रहे हैं कि जीरे में अनएक्सपेक्टेडली एक अच्छी तेजी बनती नज़र आ रही है। यहीं से बात करें अगर अब आ, <clears throat> ग्वार कॉम्प्लेक्स की, तो देख रहे हैं कि ग्वार गम का फरवरी वादा 11,750 पर ट्रेड करता नजर आ रहा है, डेढ़ फीसदी की तेजी है। ग्वार सीड का फरवरी वादा देख रहे हैं तिरसठ सौ तेईस पर ट्रेड करता नजर आ रहा है, तेईस तिरसठ सौ उनचास का ही लगा चुका है, डेढ़ फीसदी की तेजी ग्वार सीड में भी बनती नजर आ रही है। देख रहे हैं कि ग्वार गम और ग्वार सीड के अंदर डेढ़ डेढ़ फीसदी की तेजी देखने को मिल रही है। आ, देख रहे हैं कि जो ग्वार गम और ग्वार सीड है उनमें एक सीमित दायरा है। अब ज़्यादातर जो निवेशक हैं और जो कारोबारी हैं, यहाँ तक कि किसान भी, उनका यही सवाल उठ रहा है कि जब ग्वार के फंडामेंटल्स मजबूत हैं तो फिर ग्वार में एक तरफा तेजी देखने को क्यों नहीं मिल रही? या तो एक तेजी बनती नजर आए कि यहाँ से नीचे से गिरा, निचले स्तर से तेजी शुरू हुई है और ऊपर तक एक स्तर देखने को मिला है, ऊपरी स्तर, देख रहे हैं कि यहाँ पे एक सीमित दायरा देखने को मिल रहा है। सबसे ज़्यादा ग्वार के जो कारोबारी हैं, जो किसान हैं, इस बात को लेकर थोड़े कंफ्यूज में, कंफ्यूजन में है। मंडियों के अंदर तो इतनी आवकें हैं नहीं, और हैं भी तो इतनी वो अच्छी क्वालिटी की नहीं है ग्वार की, जो दागी माल ग्वार का ज़्यादा देखने को मिल रहा है मंडियों के अंदर। और प्रोडक्शन भी पहले के मुकाबले आधा ही बताया जा रहा है, लेकिन डिमांड अभी एज इतनी ज़्यादा कोई खास देखने को नहीं मिली है। बीच में कच्चे तेल की कीमतों के चलते कुछ जानकारों का कहना था कि ग्वार की जो है वो तेज होगा। हमने टेक्निकली तेज़ी बनती भी देखी, लेकिन ये टेक्निकल तेज़ी भी नहीं बननी चाहिए थी, क्योंकि इसका रीज़न ये है कि ग्वार गम की कीमतें भारत में तब बढ़ती हैं जब अमेरिका में कच्चे तेल का उत्पादन ज़्यादा बढ़ता है, और अमेरिका में अभी कच्चे तेल का जो उत्पादन है वो ज़्यादा देखने को नहीं मिल रहा है। इन्वेंट्रीज में थोड़ी बढ़ोतरी ज़रूर मिल जाती है, लेकिन उत्पादन इतना देखने को नहीं मिल रहा है। तो ऐसी सिचुएशन के अंदर ग्वार कॉम्प्लेक्स में क्या करके चलना सही रहेगा, जान लेते हैं अपने एक्सपर्ट से। इस वक्त हमारे साथ जुड़ चुके हैं आईआईएफएल सिक्योरिटीज के वाइस प्रेसिडेंट अनुज गुप्ता जी। अनुज जी, बहुत बहुत स्वागत आपका Market Times TV पर।
जी Akhilesh ji, good afternoon.
Good afternoon Anuj ji. Anuj ji, सबसे पहले आपसे ग्वार गम और गवासीड के ऊपर बात करना चाहूंगा। हम देख तो रहे हैं कि ग्वार गम और गवासीड में तेजी देखने को मिलती जरूर है, लेकिन फिर वहां से प्रॉफिट बुकिंग बन जाती है। अगर फंडामेंटल्स तेजी की ही हो रहे हैं, फंडामेंटल्स मजबूत हैं, तो ग्वार गम और गवासीड में एक तरफा तेजी कब तक देखने को मिल पाएगी?
अब देखिए अखिलेश जी, मार्केट का जो मोमेंटम है वो अभी रेंज बाउंड है, कोई ऐसा स्ट्रॉन्ग फंडामेंटल अभी नहीं है। हालांकि लॉन्ग टर्म ट्रेंड इसका पॉजिटिव है, मगर फिलहाल अगर हम शॉर्ट टर्म की बात करें तो मुझे लगता है कि मार्केट अभी रेंज में ही रहेगा, ऐसा कोई मेजर ट्रिगर नहीं दिख रहा है।
हम्म। जी।
बट मुझे लगता है कि अभी फिलहाल मार्केट में थोड़ा प्रेशर आ सकता है, क्योंकि अ, हमने देखा है कि विभिन्न agriculture कमोडिटी में अराइवल आती हुई स्टार्ट दी, तो सेंटिमेंटल थोड़ा सा हमें लगता है मार्केट का सेंटिमेंट यहाँ पर डाउन हो सकता है। फिलहाल अभी शॉर्ट टर्म के लिए हमें लगता है खरीदारी से बचना चाहिए, भाव एक बार नीचे की तरफ आ सकते हैं।
जी। ये सर मुझे बात करें अगर कैस्टर सीड की, तो कैस्टर सीड में आपने बताया था कि कैस्टर सीड में छोटी अवधि में तेजी देखने को मिल सकती है। हम देख रहे हैं कि कैस्टर में फिर से खरीदारी निकली है। कैस्टर सीड का फरवरी वादा चौंसठ सौ के ऊपर ट्रेड करता नजर आ रहा है। डेढ़ फीसदी की तेजी आज कैस्टर में बनती नजर आ रही है। आपको क्या लगता है, क्या इस कारोबारी सप्ताह में कैस्टर में पैंसठ सौ तक के लेवल देखने को मिल पाएंगे?
और देखिए बिल्कुल मुझे लगता है कि 6600, 6700 तक के लेवल कैस्टर में देखे जा सकते हैं। इस बार यहाँ पे क्रॉप कम है, जिसका काफी असर यहाँ पे रहा है और बेमौसम बारिश होने की वजह से भी हमने क्रॉप को नुकसान होते हुए देखा है, क्योंकि फंडामेंटली काफी स्ट्रांग है। हमें लगता है कि कैस्टर में खरीदारी का ट्रेड ले सकते हैं।
हम्म।
आपको आने वाले 15 से 20 दिनों में 6600 तक के लेवल कैस्टर में देखे जा सकते हैं।
जी, तो यानी कि आने वाले 15 से 20 दिनों के अंदर कैस्टर ठीक ठाक मुनाफा देता हुआ नजर आ सकता है। कैस्टर में खरीदारी के ट्रेंड में रहा जा सकता है अनुज जी के मुताबिक।
ये सनु जी बात करें अगर आप बिनौला खल की कॉटन सीड oil केक की, तो हमने बिनौला खल में देखा था कि पहले चौंतीस सौ का लेवल टच हुआ, वहाँ पे सस्टेन नहीं हो पाया, फिर तैंतीस सौ के लेवल्स पर काफ़ी समय तक एक सीमित दायरे में ट्रेड करता दिखा, फिर वहाँ से हमने प्रॉफिट बुकिंग बनती देखी और लेवल तीन हज़ार इकतीस सौ तक भी बनते देखे। लेकिन तीन हज़ार इकतीस सौ का लेवल छूने के बाद देख रहे हैं बिनौला खल एक बार फिर से निचले स्तर से खरीदारी में रहा है और अभी तीन फीसदी की तेजी देखने को मिल रही है। आपको क्या लगता है, क्या बिनौला खल में यहाँ से अब फिर से चौंतीस सौ का लेवल देखने को मिल पाएगा इस कारोबारी सप्ताह?
और देखिए, लगता नहीं है कि ऐसा कोई लंबी तेजी यहाँ देखने को मिलेगी, क्योंकि हमने कॉटन में भी गिरावट आते हुए देखी है।
हम्म। जी।
हमें लगता है कि अभी जो मार्केट आज ऊपर आया है एक थोड़ा शॉर्ट कवरिंग की वजह से है। हमें लगता है कि अगेन यहाँ पे हायर लेवल पे बिकवाली देखने को मिल सकती है।
हम्म।
एक्सपेक्टेड कर रहे हैं कि दोबारा से नीचे में इकतीस सौ तक के level cotton seed oil cake में देखने को मिल सकते हैं। हमारा व्यू यहाँ पर अभी थोड़ा सा little bit very short term के लिए थोड़ा नेगेटिव है। हमें लगता है कि करंट रेट से बिकवाली का ट्रेड ले सकते हैं।
हम्म।
सौ रुपए तक की गिरावट कॉटन सीड oil केक में देखी जा सकती है।
जी, तो यानी कि बहुत ही छोटी अवधि के लिए, शॉर्ट पीरियड ऑफ टाइम के लिए अनुज जी के मुताबिक बिनौला खल में यहाँ से थोड़ी बिकवाली देखने को मिल सकती है, बिकवाली या बिनौला खल में हावी होती हुई नजर आ सकती है। ये अनुज जी बात करें अगर मसालों की, तो मसालों में हमने काफ़ी अच्छी तेजी बनती देखी है, लेकिन फिर वहाँ से प्रॉफिट बुकिंग भी आते हुए देखी। हालाँकि आज देख रहे हैं कि धनिया का, आ, जीरे की बात करूँ अगर सबसे पहले, तो जीरे में आपने उन्नीस हज़ार का टारगेट दिया था, आपका वो टारगेट आज अचीव हो गया है जीरे का उन्नीस हज़ार का। अब यहाँ से आपको क्या लगता है, जीरा, धनिया और हल्दी कैसे रह सकते हैं आगे?
देखिए, मसालों में ट्रेंड पॉजिटिव है। हमें लगता है कि मसालों के अंदर जो खरीदारी लौटी है वो कंटिन्यू रहेगी।
हम्म।
हालाँकि जीरा भी हमें काफी ऑप्टिमिस्टिक लगता है, क्योंकि यहाँ पे जो क्रॉप का साइज है वो थोड़ा कम है और बारिश की और की वजह से क्रॉप में डैमेज होते हुए दिखाई दिए हैं। हमें लगता है कि मसालों में आगे भी तेजी का जारी रहेगा, तो यहाँ पे खरीदारी की ही सलाह रहेगी।
हम्म।
हमें लगता है जीरा में अब जल्दी ही उन्नीस हजार पाँच सौ तक के लेवल देखने को मिल सकते हैं और टर्मरिक में करीबन दस हजार पाँच सौ तक के लेवल अगेन आ सकते हैं। तो यहाँ पर खरीदारी की ही सलाह हमें लगता है मसालों में ली जा सकती है।
जी, तो यानी कि मसालों में आगे तेजी ही देखने को मिलेगी, फंडामेंटल्स मजबूत हैं जीरे के, हल्दी के, धनिए के, आगे मसालों में खरीदारी देखने को मिलेगी, तेजी ही रहेगी। ये सनु जी बात करें अगर soyabean की, तो soyabean में अगर सबसे पहले अगर विदेशों की बात की जाए तो विदेशों में तो ब्राज़ील और अर्जेंटीना में soyabean का उत्पादन कम ही बताया जा रहा है कि वहाँ पे उत्पादन सूखे के चलते कम रह सकता है। वहीं से यूएस में देख रहे हैं कि यूएस में soyabean का प्रोडक्शन ज़्यादा बताया जा रहा है और भारत में देख रहे हैं इंडिया में कि जो मंडियों में आवकें हैं वो कम देखने को मिल रही हैं। ऐसे में आपको क्या लग रहा है, भारत में soyabean की कीमतों में अभी क्या नरमी रहेगी? क्योंकि हम देख रहे हैं कि आगे sarson की अराइवल्स भी आने वाली है, तो क्या उसकी वजह से soyabean का बाजार लुढ़क सकता है?
और देखिए, इस बार भारत के अंदर भी हमने अच्छी फसल soyabean की देखी है और sarson की फसल भी इस बार अच्छी देखने को मिल रही है।
हम्म।
तो हमें लगता है कि भाव कुछ यहाँ पे रुकते हुए नजर आएँगे। हालाँकि इंटरनेशनल मार्केट में कुछ तेजी देखने को मिली है, इस बार इंपोर्ट भी काफी हुआ है पाम तेल, तो हमें लगता है कि एडिबल oil में कुछ नरमी के साथ ही आने वाले दिनों में ट्रेड देखने को मिल सकता है।
हम्म। जी।
अवेलेबिलिटी जो है भारत के अंदर बढ़ती हुई दिख रही है। हमें लगता है कि अभी फिलहाल जो क्रॉप साइज है वो भी अच्छा है, तो बिकवाली की ही सलाह रहेगी। हमें लगता है कि भाव यहाँ पर अभी कुछ स्टेबल हो सकते हैं और बिकवाली के साथ ट्रेड यहाँ पर हो सकता है।
जी। यहीं से जी बात करें अगर कॉटन की, तो कॉटन में हमने सैंतीस हज़ार तक के सैंतीस हज़ार के ऊपर के भी भाव बनते देखिए, लेकिन देख रहे हैं कि पिछले कुछ ट्रेडिंग सेशन से कॉटन में नरमी आते हुए दिख रही है। आपको क्या लग रहा है कॉटन में ये जो नरमी है ये क्यों बनती नजर आ रही है और कॉटन में आगे कैसा रुझान रहेगा?
देखिए, वैश्विक कारणों की वजह से भाव नीचे दिखाई दिए हैं। विश्व के अंदर भी अगर देखें तो इंटरनेशनल मार्केट में भावों में गिरावट देखने को मिली है। भारत के अंदर भी ज्यादा भाव होने की वजह से हायर लेवल पे जो डिमांड होती है मिलर की, वो यहाँ पर कम होती हुई दिखाई दी है, जिसका असर हमने प्राइसेस में आते हुए देखा और भाव नरम होते हुए दिखाई दिए हैं।
हम्म। जी।
हमें लगता है कि अभी भी हायर लेवल है और यहाँ पर जो डिमांड है वो कुछ कम देखने को मिलेगी। हमें लगता है कि उसका असर भावों पर रहेगा और भाव आने वाली अवधि में कुछ और नरमी के साथ ट्रेड हो सकते हैं।
जी, तो यानी कि ऊपरी स्तर से जो लिवाल है, जो उठाव है कॉटन का, वो थोड़ा कम देखने को मिला है इंटरनेशनली भी और डोमेस्टिकली भी, जिसकी वजह से कॉटन की कीमतों में अब ये जो नरमी आई है वो देखने को मिल रही है। और आने वाले समय में अनुज जी के मुताबिक कॉटन में हो सकता है कि ये जो ट्रेंड है वो कुछ दिनों तक और जारी रहे, क्योंकि ऊपरी स्तर पर हम देखते हैं कि जो उठाव है कमोडिटी का वो थोड़ा कम हो जाता है। अनुज जी, आखिरी सवाल रहेगा मेरा आपसे, आप टॉपिक्स क्या देना चाहेंगे आज के लिए जिसमें अच्छा मुनाफा कमा के चला जा सकता है?
देखिए, हमें लगता है कि ग्वार के अंदर बिकवाली का ट्रेड ले सकते हैं। हमें लगता है कि ग्वार में नीचे करीबन 6200 तक के लेवल देखने को मिल सकते हैं और वहीं कॉटन सीड oil केक के अंदर भी बिकवाली का ट्रेड ले सकते हैं। नीचे भाव हमें लगता है कि तीन हज़ार एक सौ तक के लेवल देखने को मिल सकते हैं।
जी, बहुत बहुत शुक्रिया अनुज जी हमारे साथ जुड़ने के लिए, जानकारी साझा करने के लिए। तो ये था एक छोटा सा कृषि फसल बाजार का अपडेट कि शाम के कारोबारी सत्र में कृषि फसलों का वायदा बाजार कैसा ट्रेड करता नजर आ रहा है और उस पर हमारे जानकार की क्या राय थी। फिलहाल बाजारों की चाल में अभी के लिए बस इतना ही। मुझे दीजिए इजाजत, नमस्कार। फिर से आ गया है कोरोना, घर पर रहने में ही है सबकी भलाई। अब आपको मेडिकल स्टोर पर लंबी लाइन में नहीं लगना। बिग ब्लिस लेकर आएगा 10 मिनट में आपके घर पर दवाई। बिग ब्लिस, खुशियों की अपनी दुकान।